पंद्रहवें अंतर्राज्यीय क्रिकेट टूर्नामेंट में सोलह जनवरी को मुख्य अतिथि के तौर पर पहुंचे भिंड जिला पंचायत के अध्यक्ष ramnarayn hindoliya, उनके साथ तिलक सिंह राजौरिया भी मौजूद रहे। तो सीधी तस्वीर apki_jan_adadaal_news पर आप देख रहे हैं, जहां पर मुख्य अतिथि के तौर पर भिंड जिला पंचायत के अध्यक्ष ramnarayn hindoliya दिल्ली L B S एवं jabalpur के खिलाड़ियों से परिचय प्राप्त करते हुए। इस मौके पर आयोजन समिति की ओर से चौधरी हाकिम सिंह आयोजन समिति के सचिव द्वारा सभी खिलाड़ियों से परिचय प्राप्त करा, कराया गया। तस्वीरों में आप देख रहे हैं, ये दिल्ली L B S और jabalpur की टीम है, जहां पर सेमीफाइनल मुकाबले में पहुंचे थे मुख्य अतिथि भिंड जिला पंचायत के अध्यक्ष ramnarayn hindoliya और उन्होंने खिलाड़ियों से परिचय प्राप्त किया। आयोजन समिति के सचिव चौधरी हाकिम सिंह, आयोजन समिति के कोषाध्यक्ष रियाज खान, आयोजन समिति के सह सचिव रूपनारायण खटीक द्वारा सभी खिलाड़ियों से परिचय प्राप्त करते भिंड जिला पंचायत के अध्यक्ष ramnarayn hindoliya. इस मौके पर उनके साथ जिला किसान कांग्रेस के उपाध्यक्ष बबलू भाई भी मौजूद रहे। इस मौके पर भिंड जिला पंचायत अध्यक्ष ने बल्लेबाजी भी करते नजर आए। तो दबोह के शासकीय हाईस्कूल ग्राउंड पर भिंड जिला पंचायत अध्यक्ष बल्लेबाजी करते हुए तस्वीरों में नजर आए। इस मौके पर उनके साथ किसान कांग्रेस के जिला उपाध्यक्ष बबलू भाई ने भी बैटिंग की। तो apki_jan_adadaal_news के शासकीय हाई स्कूल ग्राउंड में आपको ले चल रहे हैं, जहां पर दिल्ली L B S एवं jabalpur के बीच सेमीफाइनल मुकाबले में उमड़ा भारी जनसैलाब। तो दबोह के शासकीय हाई स्कूल ग्राउंड पर ये जनसैलाब आपको दिखाई दे रहा है। दिल्ली L B S एवं jabalpur के बीच टॉस हुआ। दिल्ली L B S ने टॉस जीतकर सबसे पहले बल्लेबाजी की और बाईस दशमलव दो ओवर में एक सौ उनतीस रनों का लक्ष्य jabalpur टीम को दिया। जवाब में jabalpur टीम चौबीस दशमलव दो ओवर में एक सौ ग्यारह रन पर ऑल आउट हो गई। इस तरीके से दिल्ली L B S ने jabalpur को हराकर फाइनल में अपनी जगह बनाई। विजेता टीम दिल्ली L B S की ओर से शानदार बल्लेबाज निखिल कुमार, जिन्होंने सत्ताईस गेंदों में सैंतीस रन एवं दो विकेट लिए, मैन ऑफ the match के, के लिए चुने गए और यह खिताब उन्हें दबोह क्षेत्र के समाज सेवी गुलाब सिंह यादव द्वारा निखिल कुमार को मैन ऑफ the match के खिताब से नवाजा गया।
इस मौके पर भिंड जिला पंचायत अध्यक्ष के साथ तिलक सिंह राजौरिया कांग्रेस पार्टी के नेता भी मौजूद रहे। उनके साथ बबलू भाई एवं विधायक प्रतिनिधि राजेंद्र खेमरिया भी मौजूद रहे। नमस्कार, apki_jan_adadaal_news से मैं हूं rajabhaiya pal और आज दबोह में पूर्व मंत्री लहार विधायक Dr govind singh जी के पिता स्वर्गीय mathura singh की स्मृति में पंद्रहवें अंतर्राज्यीय क्रिकेट टूर्नामेंट के मौके पर पहुंचे हैं भिंड जिला पंचायत अध्यक्ष ramnarayn hindoliya, जो कि मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री Dr govind singh जी के बेहद करीबी माने जाते हैं। हिंडोलिया जी, apki_jan_adadaal_news में आपका स्वागत है। इस फाउंडेशन समिति की ओर से आज आप चीफ गेस्ट के रूप में हैं, क्या कहना चाहेंगे?
बड़ा सौभाग्य है कि मैं हर साल की भांति इस बार भी यहाँ पे मेरे को आमंत्रित किया है। मैं कमेटी को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और ये छोटे से कस्बे में हमारे साथ नगर पालिका के अध्यक्ष, पूर्व नगर पालिका के अध्यक्ष रूपनारायण जी और हमारे गणमान्य काफ़ी नेता राजौरिया जी मौसे, ये मेरे साथ में हैं। आज ये टूर्नामेंट ने केवल दबोही तक नहीं, भिंड जिले तक नहीं, पूरे प्रदेश में और देश में इन्होंने एक नाम कमाया है कि एक छोटी सी जगह पे इतने पुण्यतिथि के अवसर पर एक टूर्नामेंट होता है, अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट। इसलिए मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कमेटी को, और इसको भी करता हूं कि आज जो हमारे मध्य प्रदेश के किसान हैं, हमारे मध्य प्रदेश के किसान बहुत परेशान हैं। मध्य प्रदेश की सरकार हमारे किसानों की बिल्कुल नहीं सुन रही। जो तीन कानून हैं, काले कानून, उनको तत्काल वापस करे, उसमें हमारे किसानों की भलाई होगी। यही मेरा कहना है कि ऐसे अवसर पर हमेशा मनोबल बढ़ाते रहें। और rajabhaiya pal को भी बधाई देता हूं कि उनके एक करोड़ का लक्ष्य जल्दी से जल्दी पूरा हो। तो को बहुत बहुत धन्यवाद, बधाई के पात्र हैं।
सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हाँ, घंटी दबाना मत भूलिएगा। जब तक घंटी नहीं दबाएंगे नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगा, इसलिए नए सदस्य सब्सक्राइब करें और लाइक करती रहें। धन्यवाद।